हेलो फ्रेंड्स आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं एकदब नया नास्ता ऐसा खास्ता करारा नास्ता आप सोच भी नहीं सकते हैं की से हम उबले हुए आलू से बनाएंगे तो चलिए फ्रेंड्स बनाते हैं इस नास्ता को तो यहाँ पर हम उबले हुए आलू लिए थोड़ा सा ठंडा कर लिया है तो इनको grate कर लेंगे तो यहां पर हमने छोटा वाला grater लिया है आपचाहे तो मोटे वाले भी ले सकते हैं लेकिन छोटा वाला लेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा इन आलूओं को हम कद्दू कस कर लेंगे और ये देखिए सारे आलू बढ़ियां से ग्रेट हो गए है कोई भी गुठली या लफ्स नहीं है आलू में अब इसके साथ क्या करना है इसमें हम एट करेंगे ब्रेट क्रम्स तो तीन ब्रेट को हमने ब्रेट क्रम्स बनाया है तो मिक्सर जार में डाल कर चला लीजिएगा ब्रेट क्रम्स रेडी हो जाएगा दो चम्मज सफेद तील डालेंगे आधा चम्मज कुटी हुई लाल मीर्च डालेंगे आधा चम्मज साबुद जीरा थोड़ा साहरा धनिया आधा चम्मज आमशूर पौडर आधा चम्मज जीरा पौडर स्वाद अनुसार नमख डाल दे अब इसमें डालेंगे मैदा तो मैदा की जगा आप कॉर्ण फ्लोर भी ले सकते हैं या गेहूं का आटा भी ले सकते हैं तो यहाँ पर हम मैदा का इस्तमाल जादा नहीं करेंगे दो ही चम्मज मैदा डालेंगे और सभी को अच्छे से मिलाएंगे यहाँ पर आप और भी कोई मसाले डालना चाहते हैं तो ले सकते हैं मैगी मसाला भी डाल सकते हैं तो यह बहुत अच्छे से मिल गया है अगर यहाँ आपको थोड़ा गीला लगे तो थोड़ा सा और मैदा डाल सकते हैं अगर मैदा नहीं है तो कोन फ्लोर भी ले सकते हैं तो बस आपको क्या करना है हाथ में थोड़ा सा तेल लगा ले और छोटी छोटी सी लोई ले लेंगे और इस तरह से रोल करेंगे यहाँ पर आप अपने मन पसंद सेफ में बना सकते हैं जैसा आपको पसंद हो सिलेंडर सेफ है जैसा भी आप अपने इस्टायल में बना सकते हैं क्योंकि यह रेस्पी आप जैसे भी बनाना चाहें बन जाएगी तो यहां पर हम Slender-Akar में बना रहे हैं तो इसी तरह से हम सभी नास्ते रेडी कर लेंगे फटा-फट ये इतने टेस्टी लगते हैं कि आप जब बनाएंगे तभी आपको मालूम होगा तो इसी तरह से सभी नास्ते हमने रेडी कर लिये हैं तो चलिए इसे हम fry कर लेते हैं तो तेल को पहले से ही गरम कर लिए थे बस एक एक करके सारे नास्ते डाल देंगे तो जितना नास्ता एक बार में आएगा उतना हम डाल देंगे और ये नास्ता इतनी टेष्टी बनती है कि guarantee है आप इसे एक बार बना लेंगे तो हर बार बनाएंगे तो यहाँ पर recipe पसंदार ही हो तो एक छोटा सा लाइक जरूर कर दीजेगा और चैनल को subscribe जरूर कर लीजेगा और friends और दोस्तों में share भी कर दीजेगा flame को हमने यहाँ पर medium to high में रखा है एक बार में जितना नास्ता आए और असानी से अलट पलट जाए उतना नास्ता हमें add कर देना है तो आपको एक बात का ध्यान देना है कि आपको इसे fry करते समय फ्लेम को low नहीं करना है इसको medium to high के बीच में ही fry करे इससे भी कम तेल में ये नास्ता आप फ्राय कर शकते है तो देखिए अलट पलट कर कितना बढ़िया सुनहरा रंग आया है नास्ता एकदम परफेक्ट बनकर तयार हो गया है सुपर क्रिस्पी, सुपर टेश्टी अचानक से चाहे महमान आ जाए चाहे बच्चों को आपको फटा-फट कुरकुरा इसनेक देना हो यह सुबा सामकी हलकी फुलकी भूग चाए के साथ साम में ये नास्ता बना सकते हैं पांच मिनट में जटपट बनने वाला ये नास्ता तयार है अगर आपको कुछ नया नास्ता बनाना हो तो ये नास्ता आप जरू ट्राइ करें उपर से क्रीस्पी अंदर से टेस्टी अगर रेस्पी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सेर और सब्सक्राइब कर लिजिएगा तो मिलते हैं नए दिन, नए रेस्पी के साथ